हेलो एवरीबन मैं मिखुन सञ्ट स्वागत करता हूं आप सभी का आशा करता हूं आप सभी बहुत अश्य होंगे बात करेंगे कस्तुर्वा गांधी बाली में जो भरती आने वाली है उसके बारे में सचेत करने के लिए आप लोगों को बताया गया है दो-तिन चीज़ें देखिए आपके पास होनी चाहिए कस्तुर्वा गांधी बाली का विद्ध्यले में अपलाई करने से पहले पहला तो है निवास परमान पत्र यानि की रेसिडेंशियल प्रूप या फिर डेमोसाइल जो भी आप समझों डेमोसाइल वगएरा ये आपको बना लेना है दूसरी बात आपके पास सारे सर्टिफिकेट होने चाहिए तीसरा आपके पास कारेक्टर सर्टिफिकेट EWS जो भी आपके पास जाती वगएरा ये जरूर होनी चाहिए हिसेंट साइज का फोटोग्राफ आप जो है 20-30 खिचा कर रखना काम में आएगा आपका ये कलिक करवा कर रखें आप डेवलप भी करा लें ये आपना जब एक फॉम आएगा तो परिसान होने की ज़रूरत नहीं है इन चीजों को पहले से करा कर रख लें बात करेंगे कस्तुर्बा गांधी वाली का विद्याले में कॉंट्रेक्श्वल वेकेंसी ही होती है आपको वहां रहने के लिए बोला जाएगा और वहां पर आपको अर्ची खासी सेलरी भी दी जाएगी बित फुरू फ्रीजों है आपको फूड और लॉजिंग भी वहां पर मिल जाए यहां से देखिए 288 पद अभी भी खाली है अभी यह कहां की बात हो रही है यह बात हो रही है जारकंड की और यहां पर देखिए एक और इंपोर्टेंट बात हर जिला में कितने कितने सीटें खाली रह गई है उसके बारे में यहां पर बताया गया है एक और बात मैं आपक पा रहे हैं इसकी बालिक अब आएगी वो भी मैं अभी आपको बता दूँगा देखिए कस्तुरवा बालिका बिद्याले में कम मान दे यानि कि पैसे कम मिलते हैं फिर भी ठीक ठाक है प्राइवेट स्कूल से तो अच्छा ही है रहने वहीं पे रहना आए आपको और वहीं प परतिसत दे और इसके लिए जो वेकेंसी आने वाली है यहां से देख लिजिए 15 अक्टूबर तक वेकेंसी आ जाएगी 15 अक्टूबर 2022 की बात हो रही है तो कमर कस लिजिए मैंने जो जो सर्टिफिकेट बगरा बताया था वो जरूर अपना तयार करके रखें AWS है तो वो भ कोई सवाल हो तो आप नीचे कॉमेंट करके जरूर पूछ ले धन्यवाद आप सभी का